Hey guys, welcome back to another video, मैं हूँ DRX आरुन रशीद सायद दोस्तों ऐसे काफे सारे लोग होते हैं जिने जो है मस्से की बहुत जादा प्रोब्लम होती है मस्सा यानिके जिसे जो है इंग्लिश में वार्ट का जाता है और काफे सारे लोग जो इसे मूज भी कहते है तो बहुत सारे लोगों को जो है मस्से की प्रोब्लम होती है उन्हें जो है बोड़ी पर अलग-अलग पार्ट के उपर मस्से आय होते है जैसा कि फेस के उपर होता है इसके अलावा हाथ के उपर होता है तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को जो है इसी से रिलेटेड एने के वाट को रिमूव करने के लिए एक बहुत ही अच्छा है अरवधिक मेंडिसिन बताने वाला हूँ जिसके इस्तेमाल से अगर से आपके चहरे के उपर है फिर बॉड़ी के किसी भी पार्ट के उपर मस्ते की समस्या है वाट है तो वो जो है काफी हद तक कर सॉल्व हो जाएंगी तो बिल्कुल भी दोस्ता हम लोग टाम वेस्ट नहीं करेंगे फटावर साच का वीडियो शुर में लिखा हुआ है वाट रिमूवर और यहां पर एक गरल की पिक भी दिवी है तो इसके चेहरे के उपर यहां पर वाट हैने के मस्ते को दिखाया गया है और यह जो आता है दोस्तों प्रोटक्ट यह आता है एस्पी फार्मसोटिकल्स की तरफ से और इसके अंदर जितने बहुत ही काम साइड इफेक्ट होते है और अगर से साइड फीजी बात की जाए तो बहुत कम चैंसे होते हैं कि इस किस तरीके के प्रोटक्ट का कोई साइड इफेक्ट होंगा तो इसके बाद में अब हम लोग बात कर लेंगे दोस्तों इस मेडिसिन के फायदे के बारे में यानि किसे किसले यूज़ किया जाता है तो जैसा कि इसका नाम ही है Water Sin और आज का मारा में टॉपी की है वाट तो बेसिकली इसे सिर्फ जो है मस्य के लिए मुस को रिमूफ करने के लिए यूज़ किया जाता है अब मस्य को अगर से हम लोग डिफाइन करे तो आप लोगों को पिक दाल दूगा मैं इसे मस्य कहा जाता है बहुत सारे लोग तिल को भी मस्य कहते है लेकिन तिल जो है वो मोल होता है वो एक अलग चीज हो गई लेकिन जो मस्य होता है वो इसके लिए मैं आप लोगो इसके लिए पैकेट खोले तो एक हमें आपर सबसे पहले एक इंडिकेशन मैंवल मिलेंगा इसमें आप लोग पढ़ भी सकते हैं किस तरीके सी यूज करना है लेकिन आपको बता ही रहा हूं इसके आपने मिलती है कुछ इस तरीकी की बॉटल यह इसके अंदर गुलाबी कलर का, जह है पिंक कलर का liquid आप लोग देख सकते हैं, इसके साथ में ही यहाँ पर हमें छोटी सी sticks दी हुई है, यह sticks आप लोग देख सकते हैं, तो आपको क्या करना है, जो धक्कन है कि यहाँ से ओपन हो जयाता है, इसे ओपन करना है, और इस टिक को अंदर इसके इंसर्ट करना है अब इस वात का ख्याल रखे दोस्तों कि इसे थोड़ा से कॉंटिटी लेना है एक्टम थोड़ी से मतलब अगर से अप्तों कि इसे डिप करेंगे अंदर जाएंगा थोड़ा सा लगेंगा और जहां पर भी आपके जो है चाहे वो चैरे के उप क्यां पर दिन आप अप जिस ताटिक से यूज़ करेंगे तो आपका वार्ट है वो जाए थोड़ा हाड और ब्लेक कलर का होना शुरू हो जाएगा वह स्लाइटली जो है वह बढर हो जाएंगा इसके अप्र नहीं पर लगाना है अदर्वाइस नॉर्मल स्किन पर नहीं ल तो आप लोगो कितने बड़े मस्सी की प्रोब्लम हो यह वाटर सीन से वह 100% कुछ दिनों में ही खतम हो जाएंगी उसकार में रहीती है बात कि इसका अगर से दान धबब बचता है तो उसे जो है आप लोग अगर जेल यूज करके अपलाई कर लगा कर जो है उसे रिमूफ कर सकते है या फिर जो है किसी तरीकी की कोई होमेरे मेंटिस करके बेसन वगेरा लगा कर भी रिमूफ कर सकते है तो इ कि हमेरे बहुत संद है तो अपनिश करना है तो मेरे वोट्स आपक नमर पर कर सकते हैं इसका अगर साइट ईफेक्स की बात कि जाए तो इसका साइट इफेक्ट नहीं है तो फटाफट पोच लिए आप दिककत का सामना फिर नहीं करना पड़ेगा और इसके अलावा जो लोग चैनल पर नहीं होंगे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना है कि आप लोग मुझे कर सकते हैं तो चले दोस्तों मैं मिलता आप से मेरे नेक्स वीडियो में तब तक आप कर के लिए जाएं हिंद